हे नमस्कार दोस्तो मेरा नामे राहुल और आप सभी का स्वागत है राहुल टैक में दोस्तो आज की वीडियो में आप देखेंगे अन्बोक्सिंग एंड रिव्यू ओफ रेड्मी नोट 5 परो के कवर की जो हमने लिया है ओफलाइन मार्किट से इसे मैं 10 दिन से यूज कर रहा हूँ तो आफ्टर यूज के बाद मैं इसको बना रहा हूँ तो ये पैकेजिंग के लिए मैंने इसके अंदर पैक किया था सिर्फ तो दोस्तो दस दिन यूज करने के बाद मुझे कैसा लगा cover और कैसा यह cover है आपको बताता हूँ कैसे यह हमारे camera को fully protect करता है अगर आप phone को कहीं भी रखते हैं तो दोस्तो बहुत अच्छा cover है बिल्कुल quality काफी अच्छी है आप देख सकते हैं चारो साइड में चार bum लिकले हुएं साइड में जिससे यह phone को उपर hold करके रखते हैं camera को नीचे touch नहीं होने देते हैं तो यह सबसे अच्छी बात लगी मुझे इसका design काफी अच्छा लगा नीचे से black है और थोड़ा उपर से orange type है और पूरा यह transparent है तो दोस्तो जल्दी से हम इसमें अपने phone को लगाते हैं और देखते हैं हमारा phone इसमें कैसे set होता है आप देख सकते हैं चार bum चारो साइड है आगे और पीछे दोनों तरफ है तो जल्दी से हम phone set करते हैं और देखते हैं कैसा यह लगता है तो दोस्तों यह हमारा Redmi Note 5 Pro और इसमें लगाना बहुत एजी है इसमें ऐसे लगाईए और यह बहुत एजिली सेट हो जाता है तो दोस्तों हमाने अपने फोन सेट कर दिया है तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं चारो बंप हमारे फोन को ओपर खोल करके रखते हैं जिससे कैमरा अगर हम नीचे रख भी दें तो यह टच नहीं होता है तो यह सबसे अच्छी बात है इसकी तो यह चीज़े हमारे फोन को अच्छी चीज़े है आगे का वी पर्टक्टेट रहता है क्योंकि इसमें आगे की साइड भी ऐसे ही 4 भंफ है उसे आप अगर केमरे को ऐसे करके अटा वह रखते है ऑपन तो नीचे से ब्लकुल टच्छी होता है यह फोन को ओपर होल्ड करके रखता है तो इसलिए यह बे